ऐ वतन मेरे वतन मेरे वतन आबाद रहे तू। तुझ पे कोई गम की आँच आने नहीं दूँ। तुझ पे कोई गम की आँच आने।
चढ़ाने जिस पथ पर गए वीर अनेक। तो मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ कि फूलों के अर्पण द्वारा आज मातृभूमि को जो है नमन करें, अपनी श्रद्धांजलि।
न्यूज़ उत्तराखंड समाचार में सभी दर्शकों मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं आपका अपना अनूप सैनी। आप देख रहे हैं न्यूज़ उत्तराखंड समाचार। जैसा कि आज सब लोग जानते हैं, पूरे भारत में 26 जनवरी का जो है गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। ये धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसी क्रम में हैप्पी क्लब रुड़की द्वारा भी 26 जनवरी धूमधाम से मनाया जा रहा है। आइए आज हमारे साथ हैप्पी क्लब रुड़की के कुछ पदाधिकारी हैं और हमारे साथ हैं आकाश गोयल जी, जो कि व्यापार मंडल अध्यक्ष पद हेतु प्रत्याशी है। आइए उनसे बात करते हैं। नमस्कार सर, न्यूज़ उत्तराखंड समाचार में आपका स्वागत है। सर, जैसा कि अभी पूरे देश में आज गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है, उस उपलक्ष्य में आप भारत की जनता को, देशवासियों को, क्षेत्रवासियों को क्या कहना चाहोगे?
रोक रोक दो, रोक दोबारा लो। पहले पूरी परिचय दो ना।
परिचय में दे चुका, इसमें दे चुका परिचय।
क्या? कि आज हमारे बीच आकाश
जी जी।
भारत माता की जय, भारत माता की। आप सभी देशवासियों को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। यह राष्ट्रीय पर्व आप सभी देशवासी धूमधाम से मनाएं। भारत माता की।
जी, आइए इनसे बात करते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार जी। हैप्पी क्लब की ओर से सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। भारत माता की जय।
धन्यवाद सर।
नमस्कार दोस्तों, सर्वप्रथम तो आपको भारतवर्ष के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं हैप्पी क्लब रुड़की से महामंत्री, मैं पूरे भारतवर्ष को और अपने देश की जनता, अपने प्रदेश की जनता और अपने क्षेत्र की जनता को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और यह जो गणतंत्र दिवस है, यह एक राष्ट्रीय पर्व है। बाकी बहुत पर्व आते हैं जो लोग हम अपना अपना समझ के मनाते हैं। कोई हिंदू मना दिवाली होली मनाते हैं, मुस्लिम जो है ईद मनाते हैं, लेकिन ये सभी समुदाय का एक अपना सम्मिलित दिवस है जिसे हम गणतंत्र दिवस कहते हैं। तो मैं चाहूँगा कि हम लोग अपनी आगे आने वाली पीढ़ी को भी इसकी जानकारी दें और इसे धूमधाम से मिलजुल कर मनाएं। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। हमारे साथ है आकाश गोयल जी, आइए इनसे बात करते हैं। अच्छा सॉरी, यहीं से चला दिए। सर सर आप कुछ कहना चाहेंगे जैसे छब्बीस जनवरी आज?
हैप्पी क्लब की तरफ से पहले मैं आपको जो है बधाई देता हूँ। आपका जो है नया प्रतिष्ठान है, नया वो है, आपको आपने एक बहुत बड़ा कार्यक्रम जो है आईआईटी में भी करा था और मैं गणतंत्र दिवस की सभी देशवासियों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और निरंतर आप जो है देश देश के लिए इस तरह कार्यक्रम करते रहें जिससे लोगों में जो है पूरी भावनाएं बनी रहें और उम्मीद करता हूँ कि आपकी पत्रकारिता भी चरम पर जाएगी और उत्तराखंड के लिए एक मिसाल बनेगी।
धन्यवाद सर।
नीरज जी क्या कहना चाहेंगे, जैसे कि अभी आकाश गोयल जी ने व्यापार मंडल के अध्यक्ष पद के लिए पर्चा दाखिल किया है, तो आप जनता से, रुड़की की जनता से, रुड़की के व्यापारियों से क्या कहना चाहेंगे?
मैं मैं तो ये कहूँगा कि आज तक के रुड़की के इतिहास में व्यापार मंडल में कभी इतना युवा नेता आज तक के कभी नहीं इस पद के लिए खड़ा हुआ, अध्यक्ष पद के लिए। तो व्यापार मंडल से मैं सभी व्यापारियों से यही उम्मीद करता हूँ कि आप अब की बार एक युवा को मौका देकर और एक बार दिशा बदलने का काम करें, क्योंकि अब तक के जिस धड़ल्ले पे कार्य होते रहे, शायद हो सकता है कि मेरी निगाह में या औरों की निगाह में आकाश जी जो है इसको और बेहतर ऊंचाइयों तक ले जाएं। बस यही कामना के साथ मैं इन्हें भारी मतों से विजयी बनाने की अपील करता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। आपने इसी क्रम में हमारे साथ है हैप्पी क्लब रुड़की के अध्यक्ष श्री अंकित आर्य जी, आइए इनसे बात करते हैं। नमस्कार सर।
आपने प्रसाद लिया।
नमस्कार जी।
जैसा कि आज गणतंत्र दिवस पूरा देश मना रहा है, इस विषय में आप क्या कहना चाहोगे?
मैं सभी देशवासियों को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और मैं सभी से निवेदन करता हूं कि अपने इस राष्ट्रीय पर्व को बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाएं। भारत माता की, भारत माता की।
इसी क्रम में हमारे साथ जुड़ रहे हैं हैप्पी क्लब के प्रवक्ता श्री दीपक पुंडी जी, आइए बात करते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार। सबसे पहले तो पूरे हैप्पी क्लब की तरफ से हमारे संपूर्ण देशवासियों को इस बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। इस देशभक्ति के त्यौहार पर मुझे परम देशभक्त राम प्रसाद बिस्मिल जी की कुछ पंक्तियां याद आ रही हैं। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। वक्त आने दे बता देंगे तुझे ए आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। दूर जो मंजिल रहे, दूर जो मंजिल रहे, दम उसमें है कहाँ, अब तेरी हिम्मत का चर्चा गैर की महफिल में है। तो मैं चाहूँगा हमारा देश इसी तरह तरक्की करता रहे और पूरे विश्व में हमारा देश विश्व गुरु बन के उभरे, ऐसी मेरी कामना है।
धन्यवाद दीपक जी। हमारे साथ हैप्पी क्लब रुड़की के सचिव डॉक्टर गुलाब सिंह जी। नमस्कार सर।
नमस्कार जी अनुप जी।
सर, आप कुछ देश की जनता से कहना चाहेंगे?
अ, मैं गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई देता हूँ भारतवासियों को और इसी के साथ भारत माता की।
जय।
तो आपने देखा गणतंत्र दिवस पूरे देश में धूमधाम से मनाया जा रहा है। हैप्पी क्लब रुड़की द्वारा भी गणतंत्र दिवस अपने कार्यालय में धूमधाम से मनाया गया है और सभी जो पदाधिकारी हैप्पी क्लब रुड़की के सभी देशवासियों, क्षेत्रवासियों को उन्होंने बधाई दी है। मैं आपका अपना अनूप सैनी अपने सहयोगी मुनीष शर्मा के साथ धन्यवाद।